आदरनी बंधू माताओ वे मेरी प्यारी बेहनों राधी राधी आपका हमारी इस यूट्यूब चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत है बंधू आज हम इस वीडियो में मा जगदंबा की सात्मी सवरूप मा काल रात्री की कथा सुनेंगे जिसी सुननी सुनानी से मनुश्य हर परकार के भैसे मुक्त होकर अपनी शत्रों पर विजे पाता है कलेह कलेश का नाश होता है प्रस्थितियां अनकूल समय शुब वे मंगल कारी बनता है मा काल रात्री की इस कथा को सुनने के बाद यदि आप हमारी चैनल पर नए हैं तो कृपया हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी वीडियो की नोटिफकेशन सबसे पहली आप तक पहुँचें वीडियो को शेर वेल लाइक भी जरूर करें बंधू काल ही शाश्वत एवं मुक्ती का परतीक है काल की सत्यता से कोई मुन नहीं मोर सकता महत्व कांक्षाओं की मुठी बांद कर जीव इस संसार में आता है और फिर हाथ पसार कर चला जाता है जो साक्षात स्वयम में काल हो वे है काल रात्री है जो मृत्यू और प्रले की देव शिव हैं उनकी शक्ती काली है भगवान शिव द्वारा मा पारवती को अमोद परमोद में काली कह देने से शक्ती सवरूपा मा भगवती काली के नाम से परसिद हुई और अपने नाम को सार्थक करते हुए मा काल रात्री युद शेत्र में शत्रू का काल बन कर प्रगट हुई मनुष्य जिन चीजों से दूर भागता है देवी काली को वह सब वस्तु में प्रिये हैं बंदू नवरात्री व्रत के साथमे दिन मा भगवती के साथमे सवरूप मा काल रात्री की पूजा की जाती हैं काल और प्रस्तितियों को यहें पावन और मंगल करती हैं मा काल रात्री की पूजा साथक को हर परकार के भैसे मुक्त कर शत्रू पर विजे दिलाने वाली होती हैं मा काल रात्री जिस साथक पर परसन हो जाए उसके लिए कहीं कुछ भी प्रापत करना कठी नहीं होता देवी भागवत की कथा के अनुसार धरा को राक्षिशों से मुक्त करवाने के लिए मा दुर्गा ने युद्ध शेत्र में अपने तेज से मा काल रात्री को उत्पन किया था मा का रंग काला होने के कारण इनहें मा काल रात्री के नाम से संबोधित किया जाता है युद शेत्र में जब भगवती एक के बाद एक राक्षशों का वदकर देवताओं को विजे की ओर ले जा रही थी और युद शेत्र देवताओं त्वारा भगवती के जैकारों से कुझ रहा था उसी समय महान बली एवं तेजस्वी देत्य रक्त बीज देवी के सामने आपहुचा। रक्त बीज एक ऐसा असुर था कि जब उसके रक्त की बूंदे धर्ती पर गेती थी तो उसके समान ही शक्तिशाली और रक्त बीज पैदा हो जाते थी जिनके रूप और प्राक्रम में ए एक जैसी समानता रहती थी तब मा दुर्गा ने अपने तेज से मा काल रात्री को उत्पन किया और कहा हे चामुंडे अब रक्त बीज के रक्त की एक बूंद भी धर्ती पर ने गिरने पाई तब युद्ध के दोरान रक्त बीज का जितना रक्त बहा मा काल रात्री उसका पान करती रही और अंत असुर रक्त बीज मा के हाथों मारा गया बन्ध्वो मा काल रात्री का सबरूप रात के अंधेरे की तरहें काला है बाल विखरे हुए हैं मात्री नित्र धारी है इनकी चार भुजाएं हैं, मा काल रात्री ने एक भुजा में कटार और दूसरी भुजा में लोहे का काटा धारन किया हुआ है तथा अन्य दो भुजाएं वर मुद्रा और अभय मुद्रा में हैं गले में विधुत की माला है और स्वाशों से अगनी निकलती है मा की सवारी गर्धव है, मा का ये सवरूप, वीर्ता और साहस का परतीक माना जाता है, मा अपने भक्तों पर परसन होकर उन्हें शुब फल परदान करती है, इसलिए इन्हें मा शुम्ब कारी के नाम से भी पुकारा जाता है मा काल रात्री की क्रिपा से भक्त हमेशा भ्य मुक्त रहता है, उसे अगनी जल शत्रू रात्री आदि का भ्य कभी नहीं सताता आसुरिक शक्तियों को वश्मे करने के लिए तांत्रिक लोग मा के इस रूप की विशेश रूप से पूजा करते हैं इसलिए मा काल रात्री को यंत्र मंत्र और तंत्र की देवी कहा जाता है तिल के तेल की जोच से मा विशेश रूप से परसन होती है सब्तम नवरात्रे मा काली के काली चालिसा के पाठ को अवश्य करना चाहिए इस परकार बंधो नवरात्री व्रत के सात्मे दिन मा जगदंबा के सात्मे सवरूप मा काल रात्री जो भैसे मुक्त करने वाली, रिधी सिध्यों को देने वाली, कस्ट कलेश को काटने वाली और आधी व्याधियों से मुक्त कराने वाली है उनकी पूजा कर कथा का श्रवन करें, मा को गुड का भोग अरपित करें और मा का आशेर वाद पाएं बंधु मा भगवती की कृपा आप वे आपके परिवार पर सदैब बनी रहे, आपका घर आंगन खुश्यों से महकता रहे इन्ही शुक कामनाओं के साथ आप सब का बहुत बहुत धन्यावाद राधे राधे